सच बोलने की सजा तो मिलनी ही थी। कुछ देर पहले मैंने आपके साथ एक वीडियो साझा किया कि किस प्रकार से राजेंद्र गुढ़ा, जो कि मंत्री है अशोक गहलोत की सरकार में, राजस्थान की विधानसभा में खड़े होकर उन्होंने अपनी ही सरकार की पोल खोली और कहा कि महिलाओं की स्थिति दयनीय है और राजस्थान में महिला सुरक्षा जिस प्रकार से वो ध्वस्त हो चुकी है, कानून व्यवस्था ध्वस्त हो चुकी है, तो मणिपुर की नहीं बात करनी चाहिए, राजस्थान को अपना मामला देख लेना चाहिए। अब खबर सामने आ रही है कि किस प्रकार से अशोक गहलोत जी ने, मीडिया के सूत्रों से ये खबर आ रही है और इसकी पुष्टि हो चुकी है कि उनको हटा दिया गया है, उनको मंत्री पद से निकाल दिया गया है। मतलब कि जो व्यक्ति सच बोलता है, जो व्यक्ति बताता है आईना राजस्थान सरकार को कि किस प्रकार से राजस्थान नंबर वन हो चुका है बलात्कार के मामले में, किस प्रकार से करौली की घटना, जोधपुर की घटना, किस प्रकार से अन्य घटनाएं जिसमें दलित महिलाएं खासकर उनके साथ बलात्कार होता है, उनको नग्न किया जाता है, उनके पति के सामने बलात्कार किया जाता है, उस पर एक शब्द बोलने के बदले, उस पर कार्रवाई करने के बदले राहुल गांधी और प्रियंका वाड्रा इस व्यक्ति का इस्तीफा ही ले लेते हैं अशोक गहलोत के माध्यम से। राहुल गांधी जी, प्रियंका वाड्रा जी, यही असली चेहरा है आपका। लड़की हूं लड़ सकती हूं कहने वाले आज जब दिव्या मदेरणा और राजेंद्र गुढ़ा ने हकीकत बयान कर दी और बताया कि राजस्थान सरकार की किस प्रकार की नीति रही है महिलाओं को लेकर, जिससे कि राजस्थान नंबर वन हो चुका है रेप्स में, तो इन लोगों पर कार्रवाई करने के बदले जो महिला सुरक्षा के बारे में कहते हैं कि ज्यादातर महिलाओं के साथ बलात्कार फेक होता है या मर्दों का प्रदेश है इसलिए बलात्कार होता है, ऐसे मंत्रियों का इस्तीफा नहीं दिया गया। इस्तीफा दिया गया राजेंद्र गुढ़ा का। अगला इस्तीफा किसका? दिव्या मदेरणा का। यह दिखाता है असहिष्णुता भी और यह दिखाता है कि महिलाओं के ऊपर उत्पीड़न का मामला केवल राजनैतिक और रणनीतिक मामला है कांग्रेस पार्टी के लिए। यह केवल राजनीति करने का मुद्दा है। राजस्थान में जहां पर सचमुच में महिलाओं की स्थिति और उनकी सुरक्षा की स्थिति दयनीय है, वहां पर जो हकीकत बयान करता है उसको पार्टी किस प्रकार से पद से अलग कर देती है, ये राहुल गांधी और प्रियंका वाड्रा के इशारे पे किया गया है। अन्यथा राहुल गांधी और प्रियंका वाड्रा बताएं कि क्या वो इस हकीकत को बयां करने वाले व्यक्ति के साथ है या खिलाफ है। क्या वो अशोक गहलोत जी पर कार्रवाई करेंगे, हाँ या ना?